अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shawani vlog.
अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
कैसे हैं आप लोग, सब ठीक ठाक? आज मैं आपको जो है एक ऐसी वीडियो बना के बता रहा हूँ जो मेरी शुरू से आदत रही है BEFORE AND AFTER की, क्योंकि मेरे जितने भी प्रोजेक्ट पहले मैंने किए हैं पिछले 10-12 सालों में, उसकी जो है मैं आ, हर एक की BEFORE AND AFTER की पिक्चर्स जो है वो मैं अपने फेसबुक पे लगातार रहा हूँ, ठीक है। मगर अब इस बार ऐसा है कि अभी जैसे आपने देखा कि मेरे लास्ट व्लॉग में मैंने आपको बताया, आ, उसका मैंने व्लॉग बनाया, आपको प्रोजेक्ट पे पूरा डिज़ाइन मैंने किया था। तो मैं पहले तो व्लॉग नहीं बनाता था, मगर अब मैंने बनाना शुरू किया है, तो इस लिहाज से अब जो है मैं आपको अपने घर की BEFORE AND AFTER की वीडियोस जो है पिक्चर्स वो अपलोड कर रहा हूँ अपने एज अ व्लॉग में, और उसमें मैं आपको बताऊंगा कि बिफोर में क्या उसकी कंडीशन थी और अब क्या है, करंट इसकी पोजीशन क्या है वो भी आपको बताऊंगा। क्योंकि जैसे मेरा लास्ट व्लॉग था उसका होम व्लॉग का, तो उसमें आपने देखा था कि मैंने एक रूम को रेनोवेट दोबारा किया था। तो अब जो है उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि बिफोर क्या था, आफ्टर क्या है, then after क्या है वो भी, ठीक है। तो आते हैं पिक्चर्स पे। ये है हमारी मेन एंट्रेंस जहाँ से हम आते हैं घर में। इस दीवार पे हमारा बाथरूम, हमाम और ये बेसन भी है। इसकी हालत आप देख सकते हैं क्या हालत है इसकी। इसके सामने की जो दीवार थी वो हमने तोड़ दी क्योंकि वो बहुत ही नाजुक हो गई थी, और इसका फ़र्श भी जो है हमने फ्लोर वो भी रिमूव कर दिया। जैसा कि आप ये देख सकते हैं कि दीवारें हमने तोड़ दी थी क्योंकि ये बहुत नाजुक थी, बहुत पुरानी और बहुत नाजुक हो चुकी थी। मेन डोर के ऊपर हमने वेंटिलेशन एक छोटा सा बनाया दो बाई दो का। बाथरूम के हमने पुराने दरवाज़े रिमूव कर दिए ताकि नए लग सकें सिंगल डोर में, और बाथरूम की भी सारी मरम्मत शुरू करवा दी, रिपेयरिंग, क्योंकि जगह जगह से डैमेज थी। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि जगह जगह से ये डैमेज है। और फिर इसके बाद जो है हमने जो पाए पानी की लाइनें थी वो भी हमने उस पर भरोसा नहीं किया, हमने नई पानी की लाइनें डाली और साथ में सेवरेज की भी, जो कि आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे कि हमने पूरा नया सिस्टम बना दिया और पूरे गर्म पानी का ही सिस्टम बनाया, ठंडे का नहीं, ठंडे की जगह भी गर्म ही चलाया हमने।
ये है हमारा कॉमन और इसकी ये सामने दीवार बहुत ही ख़स्ता हालत में है, बहुत सेम वगैरह थी, इसलिए उसको दोबारा रिपेयर किया हमने। ये जो दरवाज़ा नज़र आ रहा है इसको हमने यहाँ से रिमूव कर दिया, कॉमन का दरवाज़ा, कॉमन की दीवार जो कि हमने आपको बताया इसको हमने रिपेयर किया दोबारा। जैसा कि ये आप देख रहे हैं कॉमन की दीवारें भी हमने छीली थी क्योंकि ये भी बहुत ही ख़राब थी, इसकी वजह से हमने छील डाली थी और दोबारा प्लास्टर किया था इसको, और दरवाज़ों की रिपेयरिंग भी की है। कॉमन के फ्लोर को हमने पॉलिश करना शुरू कर दिया आफ्टर प्लास्टर। इसके बाद हमने जो है फ्लोर को ताकि जल्द से जल्द काम हो हमारा। ये है हमारा किचन जो कि बहुत ख़स्ता हालत में था और इसको हमने फिर इसकी दीवारें भी तोड़ दी थी क्योंकि नाजुक थी, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है। और ये दरवाज़ा है, दरवाज़े को भी रिमूव किया, कॉमन का भी किचन का भी, और ताकि किचन ओपन हो जाए और जगह खुली हो जाए। किचन किचन के दीवारों का भी हमने प्लास्टर रिमूव कर दिया है। किचन की दीवार भी खड़ी कर दी हमने और इसके साथ जो है वेंटिलेशन भी लगा दिया है इसके ऊपर दो, और साथ में जो है कॉमन के प्लास्टर भी शुरू कर दिया है। किचन की दीवार के प्लास्टर होने के बाद हमने टाइलें लगाना शुरू कर दी और इसके साथ जो है फिर हमने मार्बल टॉप भी लगा दिया है और बेसन भी लगा दिया है और दूसरा फिर आप देख रहे हैं कि किचन भी हमने लगा दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। ये आप दोनों फ्लोर रूम की हालत देख सकते हैं, फ्लोर की भी हालत देख सकते हैं। इसके बाद हम लोगों ने जो है फ्लोर की पॉलिश का काम शुरू करवा दिया ताकि पहले पॉलिश हो जाए, इसके बाद कलर का काम शुरू होगा। पहले ये इस पर वाइट सीमेंट का पेस्ट किया जाता है, फिर इसके बाद घोरा मशीन से जो है इसकी घिसाइयाँ शुरू हो जाती हैं। फिर इसके बाद जो है वो फाइनल पॉलिश के लिए हम ब्लेंडर का इस्तेमाल करते हैं हम, ताकि शाइन आ जाए और चमक आ जाए, ताकि और अच्छा हो जाए। इसका मगर एक हाथ कलर के बाद दोबारा पॉलिश होगी। अब दोनों रूम में कलर का काम शुरू हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके बाद जो आप देख चुके हैं ये मेरे पिछले व्लॉग में कि ये कलर था, अब ये रेड वाला जो कलर है वो तो चेंज दोबारा हो चुका है। ये स्टोर रूम की जो है प्लास्टर हो रहा है। ये डब्ल्यू सी वाला बाथरूम है और जहाँ यहाँ पे डब्ल्यू सी लगेगी और साथ में ये देख रहे हैं आप कि इसके सेवरेज का भी जो है निज़ाम हमने नया लगा दिया है, डब्ल्यू सी भी नहीं लग गई। डब्ल्यू सी के बाद ये देखें टाइल का काम कंप्लीट हो गया, टाइल लग गई, डब्ल्यू सी भी लग गई, अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट काम हो गया। अब नलके वगैरह लगने बाकी रह गए बस। मेन एंट्रेंस पे दर टाइलें लग चुकी हैं फ्लोरिंग की और सारी रिपेयरिंग वगैरह हो गई, दरवाज़ा लग की रिपेयरिंग हो रही है।
और इसके बाद जो है आगे देखते हैं। और ये एक्रेलिक की लाइट डिज़ाइनिंग की हुई है मैंने, जो कि रात में कभी जलाना हो या प्रोग्राम होता है तब जलाते हैं हम, जैसा कि आपने व्लॉग में देखा होगा। जैसा कि हमने आपको कहा था कि कलर होने के बाद फ्लोर पे एक बार फिर हाथ लगेगा मार्बल की घिसाई का, मतलब पॉलिश का, जो कि आप देख सकते हैं इसकी क्या शाइनिंग है। कलर होने के बाद, पॉलिश होने के बाद बेहतरीन माशाल्लाह शाइनिंग हो रही है। ये है हमारा मेन इंटरेस्ट, जो कि आपने पहले देखा होगा कि बिफ़ोर में इसकी क्या कंडीशन थी और किस तरह का था, और आ, अब देखें आफ्टर। ठीक है, ये टाइलें लगाई थी, ये दरवाज़ा रिपेयर किया था, यहाँ वेंटिलेशन का एक सिलसिला हमने बनाया था ताकि यहाँ पे एक खिड़की भी है जो कि कपड़े वगैरह सुखाने के लिए काम आती है। और ये वेंटिलेशन का एक और है। यहाँ पे पानी की टंकी है, डब्ल्यू सी के ऊपर हमने पानी की टंकी लगाई हुई है। और ये जो क्या नाम इसका, ये ऊपर स्टोर है, ऊपर हमने स्टोर भी बनाया हुआ है। ठीक है, और ये मैंने अपना डिज़ाइन किया था, इसमें लाइटें वगैरह भी जलती हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छा खूबसूरत आपने देखा होगा, नहीं देखा तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखें जनाब, लाइट जल रही है, कैसा बेहतरीन खूबसूरत। तो ये एक लुक वाइज मतलब ये है कि अच्छी चीज़ है, अच्छा लगता है। पिलर खाली था तो मैंने सोचा कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो इस लिहाज से मैंने सोचा कि चलो यही कर लेते हैं, ये अच्छा लगा मुझे, तो इस लिहाज से मैंने ये किया। इसका बेसन भी चेंज किया, सब कुछ किया अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सारी हमने टाइलें लगाई हैं वाइट दीवारों पे, सात फीट की हाइट तक हमने दरवाज़ों की लेवल तक हमने ये सारी टाइलें लगा ली, इस तरफ इस तरफ इस तरफ। और यहाँ पे भी इनकी खांचों के अंदर में भी टाइलें लगाई है, वो रेड कलर की है। ठीक है, और ये ऊपर वेंटिलेशन दो और दिए किचन में। ठीक है, ये हमारा किचन है पूरा। और यहाँ पहले चिमनी हुआ करती थी, आपने देखा होगा एक तस्वीर में, जो कि हमने हटा दी, इसलिए कि इसकी जो है हमें ज़रूरत नहीं थी, अभी हटा दी और ऊपर टाइलें लगा दी। मज़ीद इसको और रेनोवेट करना है, ऊपर तक टाइलें लेके जानी है, क्योंकि यहाँ हल्की सी सेम नुमा आ रही है बराबर वालों की तरफ से। तो बहरहाल कंप्लेंट हो चुकी है, अब देखें क्या होता है। और ये जो किचन जो बना हुआ है, ये हमारा पूरा पॉलिस्टर और उसमें है, पीवीसी में, ब्लैक कलर पीवीसी में है पूरा। ठीक है, इसी तरह ये ब्लैक कलर की पीवीसी है ये भी। और ये पहले दराज़ें नहीं हुआ करती थी कि यहाँ पे जगह ज़रा बड़ी है, पहले जहाँ हम रहते थे वहाँ जगह छोटी थी, वहाँ दराज़ें नहीं थी, यहाँ जगह बड़ी है, तो इसलिए हमने यहाँ पे दराज़ें बनाई हैं। और ये एक्रेलिक में बनी हुई है दराज़ें, और मगर ये जो है क्या नाम इसका, आ, उसमें है क्या नाम, एक्रेलिक में है और ये ग्रे कलर में है, ब्लैक नहीं है जो आपको नज़र आ रहा होगा। ये कॉम्बिनेशन हमने किया है तो छोटा सा, क्योंकि इसका जो टॉप है वो ग्रे में है, इस लिहाज से।
ये है हमारे कमोड और यहाँ पे नहाने का सिस्टम भी है हमारे यहाँ पे, और यहाँ पे इस तरफ जो है ये वॉशिंग एरिया भी है, ठीक है ना। और ये है हमारा डब्ल्यू सी वाला सिलसिला जो कि अल्हम्दुलिल्लाह ये भी कंप्लीट है और अभी तक ऐसा कैसा ही है। और इस दीवार पे ये देखें मैंने पूरी टाइलें लगाई हुई हैं, ये मेन इंटरेस्ट है हमारा, ठीक है ना। दरवाज़े को कलर करना है, मतलब रेनोवेट तो आपको मैं बार बार कह रहा हूँ कि रेनोवेट करना है, रेनोवेट करना है, मगर सोच रहे हैं हाँ या नहीं, हाँ नहीं है, फ़ैसला नहीं हो पा रहा कि क्या करें। आप लोग कमेंट्स में बताएं कि क्या करना चाहिए, बेचना चाहिए, बेचने से पहले रेनोवेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, आप मुझे बताएं। ये है हमारे वेंटिलेशन जो बन रही थी, ये वेंटिलेशन भी बनाया था, ठीक है। ये है कॉमन हमारा, जो कि आपने देखा होगा कि कॉमन की क्या हालत थी और इसकी भी क्या हालत थी, और अब जो है वो चेंज हो चुकी है। तो हमारे ये कॉमन में अभी भी जो है क्या नाम इसका कलर जो है वो अभी ख़राब हो गया है कॉमन का भी। और अब जो है हमने हम सोच ही रहे हैं कि यार इसको रेनोवेट करें या नहीं करें, कि क्या करें, किस तरह करें। ये इसमें हमारे फिशर्स हैं, लव बर्ड जिसको कहते हैं वो हैं, अंडे भी दिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसका भी मैं छोटा सा एक व्लॉग में बना के आपको सेंड करूँगा इंशाल्लाह। और इसमें है हमारा गुग्गू, ठीक है ना, इसमें गुग्गू है फ़िलहाल। तो बहरहाल हम इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। और ये है वो दीवार जिसको मेरी बेटी पेंट कर रही थी, पेंटिंग कर रही थी, मगर बहरहाल उसको जो है मैंने फिर रोक दिया काम। हमने बोला नहीं यार ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी जो है हमारी अलमारी आनी है। अलमारी जो है ये मेरे तकरीबन पाँच साल हो चुके हैं इस अलमारी को, तकरीबन मिनिमम पाँच साल तो हो चुके हैं, क्योंकि तीन साल तो हमें यहाँ आए हुए हैं, आए हुए हो गए हैं, आए हुए हैं तीन साल हमें, और इसके बाद जो है मज़ीद दो दो तीन साल पहले के, तो पाँच छः साल तो लगभग हो ही गए होंगे। तो ये चिप बोर्ड में बनी हुई है। लोग चिप बोर्ड को पसंद नहीं करते, मगर मैंने चिप बोर्ड में ये अलमारी पूरी बनाई है। ऊपर ये अलग पोर्शन है, ये अलग पोर्शन है, ये अलग पोर्शन है, ये अलग है, वो अलग है, ठीक है ना। सबको अलग अलग रखा है, क्योंकि आ, मुझे पता था कि हमने घर तो शिफ्ट करना है, तो इस लिहाज से हमने ये इसलिए अलग अलग बनाया है। और ये है हमारे झूला, जो कि मैं यहाँ सुबह उठने के बाद जो पानी पीता हूँ तो यहीं बैठ के पानी वानी पीता हूँ, ताकि जो है मज़ा आता है और एक अच्छा लगता है। और ये हमारे मरहूम वालिद साहब की निशानी भी है, इसलिए मैंने ये ख़ास तौर पे लगा के भी रखा है, हमारे वालिद साहब की यादगार निशानी, उन्होंने ये बनाया था। पहले हमारे जो वालिद साहब का घर है वो भी इंशाल्लाह मैं आपको अनकरीब उसका भी व्लॉग बना के बताऊंगा। वो बहुत बड़ा घर है। आप ये समझे कि ये जो मेरा रूम है ना, ये रूम, उसकी जो दीवार है वहाँ से लेके और यहाँ तक का, यहाँ तक का एक रूम है, इतना बड़ा एक रूम है, ऐसे तीन रूम है। फिर जितना बड़ा ये मेरा घर है इतना बड़ा हमारा एक कॉमन है, ठीक है। तो इससे आप अंदाज़ा लगाए वो घर कितना बड़ा है। तो इंशाल्लाह उसका भी मैं आपको व्लॉग बना के बताऊंगा इंशाल्लाह। कॉमन का फ्लोर आप देख रहे हैं, यहाँ पे मुझे जो है एक डिज़ाइन करना था, वो डिज़ाइन क्या है वो मैं आपको ऐसा तस्वीर में मैं आपको बता दूंगा। वो डिज़ाइन ऐसा था, मुझे करना था, मगर मैंने कैंसिल कर दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा बजट जो है वो बाहर जा रहा था मुझे, और ये चीज़ अवेलेबल भी नहीं थी उस वक्त, जो है मुझे मिल नहीं रही थी, तो इसलिए मैंने डिले हुआ। डिले होने की वजह से फिर मैंने इसको छोड़ ही दिया और बहरहाल अब इरादा नहीं है करने का। और ये है हमारा रूम, हमारा बेड है। ये रूम अभी ऐसा कैसा ही है, जो फर्स्ट टाइम हमने कलर किया था बस वही ही है, इसलिए कि हमने अभी इसको रेनोवेट करना है। जैसा कि मैंने आपको होम व्लॉग में भी बताया था कि अभी हमने पूरे घर को दोबारा रेनोवेट करना है, मगर बहरहाल मसला ये है कि अभी हमारे पास टाइम नहीं है कि हम रेनोवेट के लिए जो है वो कर रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल जो है मैं सोच रहा हूँ कि करूँ या नहीं करूँ। इसकी वजह ये है कि यार मैंने इस घर को सेल आउट करना है ना, तभी मैं सोच रहा हूँ कि क्या करूँ। इस रूम को तो आप देख ही चुके हैं कि पहले ये कैसा था और अब ये मज़ीद और ये चेंज हो चुका है। ये आपने आ, मेरे क्या नाम होम व्लॉग में तो देखा ही था कि ये सारी डिज़ाइनिंग मैंने की थी और इसको मैंने चेंज किया था दोबारा, ठीक है ना। तो बहरहाल ये तो सेकंड टाइम हो चुका है और ये सारा कलर वाला ये वो सब कुछ डिज़ाइनिंग ये आप देख चुके हैं। पहले ये वाली जो दीवार थी वो रेड कलर की थी, याद है होगा आपको, मेरे पिछले व्लॉग में आप लोगों को नज़र आ रही होगी, ये रेड कलर की दीवार थी और ये कलर भी यहाँ पे अलग था, यहाँ पर्दे भी अलग थे। बहरहाल अब ये दोबारा रेनोवेट हो चुका है, ठीक है जी जनाब। कैसा लगा मेरा आ, ये घर आपको BEFORE AND AFTER? आप मुझे कमेंट्स में बताएं ताकि मुझे पता चले कि मेरा काम अच्छा लगा या नहीं लगा, लगा तो कैसा, ठीक है। तो बहरहाल बनाने का मकसद आपको मैंने पहले भी बता दिया है, अब दोबारा बता रहा हूँ कि बनाने का मकसद ये है कि मेरे काम को आप देखें। मैं ये सिर्फ अपने काम को नहीं बल्कि हर एक के काम को मैं अच्छे से काम करके दिखाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले बारह सालों से काम कर रहा हूँ और इस बारह साल में अल्हम्दुलिल्लाह किसी किस्म के कोई कंप्लेंट नहीं और कोई मसलो मसाइल नहीं है, ठीक है। तो और अब भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से काम हो रहा है, क्योंकि बिल्डर्स हमेशा, ये याद रखिएगा, बिल्डर्स हमेशा उन लोगों को काम में लेते हैं जिनका काम अच्छा होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका भाई बिल्डर्स का भी काम करता है, घर क्या नाम, गवर्नमेंट्स के भी कुछ प्रोजेक्ट होते हैं जो डायरेक्ट मुझे नहीं मिलते मगर इनडायरेक्टली मिलते हैं, वो इनडायरेक्ट ही मैं लेता हूँ, डायरेक्ट मैं नहीं लेता, क्योंकि मेरे पास जो है वो लाइसेंस वगैरह नहीं है, तो इसलिए ऐसे मैं डायरेक्ट नहीं लेता। आगे जो मेरे जिसे लिंक है उनके ज़रिए मुझे गवर्नमेंट के काम भी मिलते हैं, वो भी मैं करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और अपना काम भी कर रहा होता हूँ, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको मेरा ये घर कैसा लगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो भी एक आपको मैं BEFORE AND AFTER की वीडियो अपलोड करूँगा इंशाल्लाह, उसको भी आप देखें। जो मैंने ये रमज़ान से, ये जो रमज़ान गया है इससे पहले हमने काम स्टार्ट किया था, और उसको आप देखें, उसको भी बहुत अच्छा जो है मैंने काम किया था। तो आप मुझे बताएं कि आपको काम करवाना हो तो मेरे डिटेल्स जो है मेरे डिस्क्रिप्शन में भी है, मेरा ये नंबर भी दिया हुआ है, आप उसमें कॉल कर सकते हैं। किसी भी किस्म का ज़रूरी नहीं कि आपने मुकम्मल काम करवाना हो तभी आप मुझे कॉल करें, नहीं, ऐसा नहीं है। आप मुझे किसी भी काम के हवाले से मुझे कॉल कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आपको हर तरह की सर्विस आपको प्रोवाइड होगी, ठीक है। और इंशाल्लाह किसी किस्म की कोई कंप्लेंट नहीं होगी। और रूल ऑफ रेगुलेशंस लाजमी है, ठीक है। जो हमारे रूल्स हैं कंपनी के वो तो होने ही होने हैं, वो तो लाजमी हैं, उसके हट के हम काम नहीं कर सकते। मगर बहरहाल आप हमें कॉल करें और कॉल करके हमें इंशाल्लाह हमें बताएं तो हम आपका कंप्लीट काम करके देंगे, अच्छे से अच्छा और बेहतर से बेहतर, क्योंकि हमारा काम ही हमारी मार्केटिंग है, ठीक है ना। जब हम काम अच्छा नहीं करेंगे तो हमें आगे काम नहीं मिलेगा। हम काम अच्छा करके देंगे तो आप हमारी तारीफ़ भी करेंगे और दस लोगों को बताएंगे भी कि हाँ भाई इन्होंने काम किया है, तो आपके ज़रिए हमें भी काम मिल सकता है। तो इसलिए हम हमेशा अच्छे काम की तरजीह देते हैं और अच्छा काम करके देते हैं, तभी हमें कॉल पे कॉल आती है और काम हमें मिलता रहता है, ठीक है ना। मगर इस वक्त आपने सिर्फ एक काम ये करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयरिंग करें, ताकि आगे लोगों को मेरे काम का पता चलता रहे और आगे आपके ज़रिए हमें काम मिलता रहे, ठीक है। तो बहरहाल मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, शब्बा खैर।
इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे दो मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।